Hello friends, education number one channel में मैं फिर से आपका स्वागत करता हूँ। आज हम डिस्कस करने वाले हैं कि अच्छा शेयर्स कैसे ढूंढे, how to choose good stock. क्योंकि हमेशा हम वही ढूंढते रहते कि मुझे फ्यूचर के लिए अच्छा स्टॉक कैसे ढूंढे। यानी इसके कुछ parameter है, वो parameter देखेंगे, जिसमें पहला पॉइंट आता है कंपनी बिजनेस। आप जिस कंपनी का भी शेयर्स बाय करना चाहते हो उस कंपनी का बिजनेस क्या है और वो बिजनेस फ्यूचर में ग्रोथ कर सकता है या नहीं कर सकता है, यह स्टडी करना पड़ता है। एग्जाम्पल के तौर पर देखेंगे, अगर आप प्लास्टिक कंपनी में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो तो हमें पता है कि प्लास्टिक का भविष्य खतरे में है, सब कंट्री प्लास्टिक को बैन कर रही है, तो यह कंपनी भविष्य में अच्छा रिटर्न नहीं दे सकती है। लेकिन अगर मैं ये सोच रहा हूँ कि petrol disel भविष्य में ख़त्म होने वाला है, तो फिर जो भी बाइक आएंगी वो बैटरी पर चलने वाली बाइक आएंगी। तो यानी क्या है कि मुझे जो भी, जो भी स्टॉक ढूंढना है वो भविष्य में अच्छा रिटर्न देने वाला रहेगा। तो यानी क्या है, अगर बैटरी की कंपनी आए, फॉर एग्जांपल indowind है, amarraja बैटरी है, आइनॉक्स वाइंड है, इस टाइप की कंपनियाँ हैं। नहीं तो सेकंड समझ लीजिए कि petrol disel ख़त्म होगा तो सेकंड ऑप्शन अपने पास रहेगा ithenol. तो ithenol कौन बनाती है कि जो भी sugar factory रहती है वो sugar factory में ithenol बनता है। तो यानी क्या फ्यूचर में इन कंपनियों को स्कोप अच्छा रहेगा। यानी क्या है, मेरी कंपनी जो भी बिजनेस करती है वो फ्यूचर में ग्रोथ है या नहीं है, वो पहले देखने का। फिर सेकंड पॉइंट आएगा कि मार्केट कैपिटल। मैं जो भी कंपनी में इन्वेस्टमेंट कर रहा हूँ उसका मार्केट, मार्केट कैपिटल कैसा है। यानी क्या है, तीन टाइप रहते हैं, लार्ज कैपिटल, मिड कैपिटल और स्मॉल कैपिटल। लार्ज कैपिटल में इन्वेस्टमेंट मोर देन ट्वेंटी के करोड़ रहती है, लेकिन इसमें आपको लो रिस्क और लो रिटर्न मिलता है। मिड कैप में इन्वेस्टमेंट मोर देन टेन के से नाइनटीन के तक रहता है, करोड़ रहता है। और small cap company में इन्वेस्टमेंट मोर देन फाइव के करोड़ से नाइन के करोड़ तक रहता है, लेकिन इसमें रहता है हाई रिस्क और हाई रिटर्न। यानी मेरी जो भी कंपनी है वो कौन से कैपिटल में आ रही है। एक्चुअली क्या है कि जो भी small cap और मिड कैप रहेंगी वो भी आगे जाकर लार्ज कैप बनेगी। तीसरा parameter आता है कि प्रॉफिट ग्रोथ। मेरा कंपनी का प्रॉफिट ग्रोथ कैसे, मैं वो चार्ट देखूंगा, ईयर बाय ईयर उसका ग्रोथ हो रहा है या नहीं हो रहा है। चौथा पॉइंट रहेगा डेप्थ, यानी जब डेप्थ जो भी रहेगा वो कम से कम होना चाहिए।
पांचवा parameter आ रहा है फ्री कैश फ्लो, यानी क्या है, कंपनी के पास फ्री कैश भी होना चाहिए, यानी इस इन्वेस्टमेंट के अलावा। छठा parameter आ रहा है कि प्रमोटर होल्डिंग। तो प्रमोटर होल्डिंग क्या है, आप जो भी स्टॉक ले रहे हैं उसमें कम से कम 45% प्रमोटर की होल्डिंग होनी ही चाहिए, तभी वो स्टॉक बाय करना। सातवां parameter देखेंगे कि R O E, return return on equity. Return on equity यानी क्या है कि return on equity is equal to net income divided by share holder equity, यानी इसका जो भी आंसर आएगा वो जितना ज़्यादा आएगा वो अच्छा रहता है, लेकिन मिनिमम पंद्रह परसेंट से कम नहीं आना चाहिए। Parameter नंबर आठ, पी रेशो। पी रेशो यानी price per shares divided by earning per shares. जितना कम मिलेगा उतना अच्छा, लेकिन ये निगेटिव नहीं होना चाहिए, तीस परसेंट से ज़्यादा होना चाहिए। लेकिन बहुत सी bluechip कंपनी है जिनका पी तीस परसेंट से ही ज़्यादा आता है। आप पी रेशो का कंपैरिजन एक ही सेक्टर में करना चाहिए। समझ लीजिए मुझे कुछ दुविधा है तो मैं एक ही सेक्टर के दो कंपनियां choose करूंगा और उसका पी रेशो देखकर ही कंपनी में इन्वेस्टमेंट करूंगा। पी रेशो यानी क्या है पता चलता है अपने को, अगर मुझे एक रुपया कमाने का है तो मुझे कितना इन्वेस्ट करना पड़ेगा। नौवां parameter आ रहा है कि न्यूज़। एक्चुअली अगर आप न्यूज़ देखकर ट्रेड कर रहे हो तो कभी भी अच्छी कंपनी बुरी न्यूज़ के चलते नीचे चली जाती है और ख़राब कंपनी अच्छी न्यूज़ की वजह से बढ़ने लगती है। तो क्या है कि न्यूज़ बेस का जो भी इफेक्ट रहता है वो सिर्फ एक या दो ही दो ही दिन रहता है। इसलिए आप जो भी ट्रेड करना चाहते हो एक्चुअली न्यूज़ बेस कभी भी ट्रेड मत कीजिए। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई तो आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कीजिए। धन्यवाद।